Hello everyone, welcome to Salesforce Gyaan. So आज के क्लास में हम लोग सीखेंगे कि Data Loader का यूज क्या होता है। लेकिन Data Loader का यूज सीखने से पहले हमको समझना पड़ेगा कि Data Loader को इंस्टॉल कैसे करते हैं। ओके, तो आज के क्लास में हम सबसे पहले समझेंगे कि Data Loader को इंस्टॉल कैसे करेंगे। अब Data Loader को इंस्टॉल करते समय क्या-क्या इश्यूज आएंगे वो हम लोग इस क्लास में कवर करने वाले हैं। ठीक है, तो इस वीडियो को आपको पूरा एंड तक देखना है, जिससे आपको Data Loader को इंस्टॉल करने के समय में जो जो इश्यूज आते हैं वो आपको समझ में आएंगे। ओके, तो Data Loader को इंस्टॉल करना ये बड़ी चीज़ नहीं है, लेकिन उसके जो इश्यूज आते हैं फिर वो हमें समझने आना चाहिए। ओके, तो कैसे करेंगे, देखो ये हमारा Salesforce का ऑर्ग है, राइट। अब यहाँ पे क्विक फाइंड में हम लोग सर्च करेंगे Data Loader. ठीक है, यहाँ पे Data Loader सर्च करने के बाद आप इधर जाओ। ओके, यहाँ पे डाउनलोड्स का ऑप्शन है, डाउनलोड पे क्लिक करेंगे। ठीक है, कंफर्म पे क्लिक करो। इसके बाद आप इस साइट पे आ जाते हो। ठीक है, इस साइट पे आने के बाद आपको पूरा पढ़ना है तो आप पढ़ सकते हो। ठीक है, या फिर आप डायरेक्टली इस पे क्लिक कर दो। क्लिक करने के बाद ये आपका Data Loader का जो सेटअप है वो डाउनलोड करेगा। अब मेरे पास ऑलरेडी डाउनलोडेड है, बट स्टिल मैं यहाँ पे फिर से डाउनलोड आपके लिए कर रहा हूँ। ठीक है, तो यहाँ पे करेंगे इसको ओपन। ओके, तो कुछ इस तरीके से आपको इसका सेटअप मिल जाएगा। अगर मैं डाउनलोड्स में जाऊँ यहाँ पे, ठीक है, तो कुछ एक ऐसे जिप फाइल आ जाएगी। ठीक है, तो आप क्या करते हो ना, इस जिप फाइल को एक्सट्रैक्ट कर देते हो। ठीक है, जो लोग फर्स्ट टाइम कर रहे हैं तो इस जिप फाइल को करते हैं एक्सट्रैक्ट, और एक्सट्रैक्ट होने के बाद हमको इंस्टॉल करना पड़ता है, राइट। तो हम लोग इस विंडोज डॉट बैच फाइल पे जाएंगे और इस पर क्लिक करेंगे, जो भी विंडोज यूजर है वो। लेकिन देखो मैंने जैसे इंस्टॉल पे क्लिक किया तो एक विंडो आई कमांड प्रॉम्प्ट, और आने के बाद वो कमांड प्रॉम्प्ट जो थी वो गायब हो गई, राइट। अब उसके पीछे का रीजन क्या है, वो क्यों गायब हुई, तो देखो हमें ये समझना पड़ेगा कि अगर हम लोग Data Loader को इंस्टॉल कर रहे हैं तो Data Loader को इंस्टॉल करते समय हमारे पास क्या होना चाहिए, हमारे पास होना चाहिए जावा। ठीक है, या Java Development Kit जो JDK होता है वो हमारे पास होना चाहिए। अब क्योंकि मेरे पास वो है नहीं, ठीक है, मेरे पास था, मैंने इसको इंस्टॉल कर अनइंस्टॉल करके रखा है ताकि मैं आपको वीडियो में बता सकूँ उसके इश्यूज। ठीक है, तो अब मेरे पास JDK तो है नहीं। ठीक है, कैसे पता करेंगे JDK है या नहीं है, तो देखो सी ड्राइव में जाओ, सी ड्राइव में जाने के बाद आपका प्रोग्राम फाइल्स, अगर आपका 64 बिट है तो यहाँ पे जाओ, 32 बिट है तो यहाँ पे जाओ। ठीक है, अभी मोस्टली सबके पास 64 बिट ही होता है। प्रोग्राम फाइल्स में जाएंगे, यहाँ पे जाने के बाद जावा में जाओ, देखो यहाँ पे JDK तो दिख रहा है लेकिन इसके अंदर ऐसा कुछ भी फाइल मेरे पास नहीं है। ओके, सेकंड तरीका चेक करने का क्या है, आप आपके कंट्रोल पैनल में जाना, प्रोग्राम्स में जाना, प्रोग्राम के अंदर प्रोग्राम एंड फीचर में जाना, और यहाँ पे जाके आप सर्च कर सकते हो आपकी जावा फाइल है या नहीं है। ठीक है, देखो मैं यहाँ पे कंट्रोल एफ जावा सर्च करता हूँ, कुछ आया? कुछ नहीं है। इसका मतलब कि हमारे पास जावा नहीं है। इसके अलावा भी तरीके, लेकिन ये इजीएस्ट वे है। ओके, और अपने को सिर्फ वेरिफिकेशन से मतलब है, राइट। तो चलो अब इसको करते हैं बंद। अब जो इश्यू हमको आया है कि देखो इंस्टॉल डबल क्लिक किया, राइट, लेकिन वो सिर्फ एक बार ब्लिंक होके चला गया, ऐसे ब्लिंक होता है गायब हो जाता है, राइट। तो इसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले करना है जावा को इंस्टॉल, ठीक है। तो गूगल पे जाओ, सिंपल डालो JDK इंस्टॉल, ऐसा भी किया तो भी चलेगा। आपका विंडोज का वर्जन क्या है वो मैटर करता है, ठीक है। तो आपको एक बार चेक करना है कि आपके विंडोज का वर्जन क्या है। अगर आपको नहीं पता है विंडोज का वर्जन कैसे पता करते हैं, तो वो भी मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ कि किस तरीके से विंडोज का जो वर्जन है वो हम लोग देख क्या करेंगे विंडोज का वर्जन समझने के लिए। ये आपका फोल्डर है, फोल्डर में चले जाओ, यहाँ में आपको आपका दिस पीसी दिख रहा है, राइट। इसके ऊपर राइट क्लिक करो, प्रॉपर्टीज में जाओ। प्रॉपर्टीज में जाने के बाद ओके स्क्रॉल डाउन, तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा एडिशन विंडोज 10 प्रो, ठीक है। तो मेरा विंडोज 10 है, 64 बिट ऑपरेटिंग सिस्टम है, ठीक है। रैम वगैरह जो भी है स्पेसिफिकेशन आपको यहाँ पे दिख जाएगा। अब क्योंकि विंडोज 10 है, राइट, तो मैं यहाँ पे सिंपल लिखूंगा JDK install for Windows 10, या जो भी आपको लिखना है, सिंपल विंडोज लिखा तो भी चलेगा, ठीक है। यहाँ पे जावा डाउनलोड्स की इसमें जाएंगे, ओके। यहाँ पे स्क्रॉल, ये सब लिंक जो है मैं आपको, अ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देने वाला हूँ, तो आप वहां से जाके देख सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पे आ जाओ, विंडोज पे क्लिक करो। अब क्योंकि 64 बिट है, राइट, तो ये एक्स सिक्सटी फोर इंस्टॉल के सामने यहाँ पे क्लिक करो, तो एक फाइल मेरा जो है यहाँ पे डाउनलोडिंग के लिए चला गया, ओके। अब इस पहले इस फाइल को डाउनलोड होने देते हैं, एंड देन हम लोग बाद में आगे की प्रोसेस कंप्लीट करेंगे। आप लोग देख सकते हो मेरा JDK जो है वो इंस्टॉल हो चुका है, राइट। इस फोल्डर में चलेंगे, इस फोल्डर में चलने के बाद देखो यहाँ पे एक 64 बिट वाला JDK जो हमारा आ चुका है, राइट। अब हमें क्या करना है, इसको सबसे पहले इंस्टॉल करना है, ठीक है। तो just double click on this file, okay. JDK install करने में थोड़ा सा आपका 2-3-4 मिनट लेगा, तो आप just click on the yes, ठीक है, एंड वेट करेंगे थोड़ा सा। एक फाइल ओपन होगा जिसके ऊपर आपका जो JDK है वो इंस्टॉल होना स्टार्ट करेगा, ओके। ये दिख रहा है आपको यहाँ पे, ये हमारा JDK के इंस्टॉल होना स्टार्ट हो चुका है। यहाँ पे सिंपल यहाँ पे आएंगे, ठीक है, मतलब इस आइकन पे क्लिक करना है, नेक्स्ट करो। आपको जिस भी फोल्डर के अंदर आपकी Java, Java Development Kit को स्टोर करके रखना है, आप फोल्डर यहाँ से चेंज कर सकते हो। मैं अभी by default as it C के अंदर प्रोग्राम फाइल्स के अंदर जावा JDK 23 इसके अंदर स्टोर होगा। कैसे दिखेगा, आप जाओगे यहाँ पे दिस पीसी में सी के अंदर प्रोग्राम फाइल्स के अंदर, जावा के अंदर JDK 23, ठीक है, इसके अंदर जाके वो जो फाइल है वो स्टोर होगी, ठीक है। तो बस नेक्स्ट करेंगे, इस प्रोसेस को कंप्लीट होने देंगे, ठीक है, एंड उसके बाद फिर आगे की प्रोसेस हम लोग कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो इसको पहले फिनिश होने देते हैं। देखो आप यहाँ पे आप देख रहे हो फाइल्स आना स्टार्ट हो गया है। सी के अंदर प्रोग्राम फाइल्स जावा JDK 23, ओके आ गया। नाउ क्लोज कर दो, ओके। तो आप अभी देखो कि हमारा JDK इंस्टॉल हो चुका है। अब हम लोग इसको वेरीफाई कैसे करेंगे, प्रोग्राम फीचर्स में चलो और यहाँ पे जाने के बाद आपको क्या करना है, तो देखो जैसे मैंने बोला इसके अंदर आपका ये, ये आ गया Java Development Kit 64 बिट वाला, राइट। इसका मतलब आपका JDK इंस्टॉल हो चुका है, ओके। अब किस वर्जन से हुआ, अगर आपको वर्जन चेक करना है JDK का, तो यहाँ पे सीएमडी क्लिक करो, ऐसे आएगा, ठीक है। यहाँ पे आपको एक कमांड रन करना है, जावा स्लैश वर्जन, ठीक है। एक सेकेंड, आपको इसमें एक स्पेस है, मैं आपको बताता हूँ, जस्ट अ सेकेंड, ओके। तो कमांड कुछ इस तरीके से आप कमांड को नोट करके रख सकते हो, ठीक है, ये कोई याद करने वाली चीजें नहीं है आपके। जावा स्पेस वर्जन, ठीक है। तो ये देखो ये आपके जावा का वर्जन है, ठीक है, ये आपका एनवायरनमेंट, ये 64 बिट, ओके। इतना हो गया, मतलब आपका जो JDK है वो इंस्टॉल हो गया, उसका वर्जन भी दिया है अपने को, एवरीथिंग इज फाइन, ओके। अब क्या करते हैं ना, एक बार ट्राई करते हैं हमारा जो Data Loader है उसको इंस्टॉल करने के लिए, ठीक है। तो चलो Data Loader के ऊपर यहाँ पे आ गए, ये था हमारा Data Loader का फाइल जो हमने एक्सट्रैक्ट किया था, राइट। ये था उसका फोल्डर 55। देखो मेरे पास मल्टीपल टाइम मैंने Data Loader को इंस्टॉल किया था तो इसलिए आपको दिख रहा है। तो यहाँ पे 5 पे जाएंगे, राइट। अब ये बैच फाइल पे क्लिक करो, ठीक है। अब ये देखो क्या कर रहे हैं, आगे आपको इंस्टॉलेशन दे रहा है प्रॉपरली, राइट। क्यों, क्यों दे रहा है आपको इंस्टॉलेशन, बिकॉज आपका जो Data Loader है वो इंस्टॉल हो चुका है, ओके। नाउ, नाउ सी, यहाँ पे आपको पूछ रहा है do you want to install data loader, तो आपको जस्ट टाइप यस, ओके। इस प्रोसेस को होने में थोड़ा सा टाइम लेता है, इसको होने तो एक एक क्वेश्चन पूछेगा आपको, एक एक क्वेश्चन के आंसर, दो तीन क्वेश्चन देंगे, ज्यादा ज्यादा नहीं है, ठीक है। तो इसको हम लोग यहाँ पे होने देंगे, ठीक है। ये देखो अब दूसरा पूछ रहा है related to create a desktop shortcut, yes I want create, Okay, do you want to create a start menu shortcut? Yes, that's it. Okay, तो यहाँ पे आपका जो Data Loader है वो हो गया है इंस्टॉल। इस प्रोसेस को कंप्लीट होने दो और ये रहा आपका Data Loader तैयार। ठीक है, now just close this and ये रहा आपका Data Loader. अगर आप चाहो तो इसका जो फोल्डर है Data Loader का हमने स्टार्ट मेनू में बनाया था, ठीक है, यहाँ पे आ चुका है। डेस्कटॉप शॉर्टकट मैंने यहाँ पे ऐड नहीं किया, यहाँ पे हो गया है। ठीक है, यहाँ पे तो अगर मैं इसको यहाँ से क्लोज कर दूं, यहाँ से ओपन कर लेंगे। ठीक है, अभी क्या हुआ ना, Salesforce ने आपको यहाँ पे ऑप्शन दिया है। पहले यहाँ से आपको ऑप्शन नहीं मिलता था इंस्टॉलेशन का, म-, मतलब हाँ आपको फाइल Downloading का यहाँ से ऑप्शन नहीं मिलता था, बट अभी यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है। ओके, तो ये हमारा Data Loader है, इसके थ्रू आप रिकॉर्ड इंसर्ट कर सकते हो, अपडेट कर सकते हो, अपसर्ट कर सकते हो। एंड जो चीज आपके इंपोर्ट विजार्ड में नहीं है, दैट इज डिलीट, कि आप रिकॉर्ड इंपोर्ट विजार्ड से डिलीट नहीं कर सकते, बट इससे आप कर सकते हो। एंड देन आता है आपका अनडिलीट। ठीक है, ऑल्सो आप रिकॉर्ड को एक्सपोर्ट कर सकते हो, ठीक है, एंड एक्सपोर्ट ऑल भी कर सकते हो। ओके, तो अब मैं आपको हमारे नेक्स्ट सेशन में ये बताऊंगा कि Data Loader होता क्या है। वैसे तो मैंने आपको भी बता दिया, इसका आइडिया दे दिया, राइट, लेकिन अब इसका यूज कैसे करना है वो मैं आपको अभी इसके नेक्स्ट वाले सेशन में जो है वो मैं आपको बताऊंगा। So now addition to all the points, देखो जब हमारा JDK हमारा इंस्टॉल हो चुका है, राइट, बट हमें क्या करना पड़ता है कि हमारा JDK जिस भी पाथ पे है उस पाथ को एनवायरनमेंट वेरिएबल पे सेट करना भी उतना ही जरूरी होता है। ठीक है, अब मुझे यहाँ पे एरर नहीं देगा बिकॉज मेरा एनवायरनमेंट वेरिएबल ऑलरेडी सेट है। ठीक है, बट आपको क्या करना है, आप सबसे पहले आपके JDK में जाओगे। ठीक है, तो ये कहाँ पे सी के अंदर program files Java and JDK 23 और इसके अंदर ये बिन फोल्डर। ओके, तो हमें क्या करना है, हमें सबसे पहले एडवांस सिस्टम सेटिंग को ओपन करना है। तो डायरेक्टली सर्च करना है यहाँ पे एडवांस, ठीक है, व्यू एडवांस सिस्टम सेटिंग, इसको ओपन कर लेंगे। यहाँ पे जाने के बाद एडवांस पे जाओ, एनवायरनमेंट वेरिएबल पे जाओ। ठीक है, यहाँ पे जाने के बाद आपके सिस्टम वेरिएबल पे जाना है एंड इन सिस्टम वेरिएबल अगर ये आप देख रहे हो यहाँ पे पाथ, राइट, इसके ऊपर डबल क्लिक करो तो कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। ठीक है, या किसी के भी ऊपर किया तो भी वो चल जाएगा ना। आपको क्या करना है, अब देखो मेरा already C program files Java slash J D K slash bin ये ऑलरेडी है। अब मैं इसको क्या करता हूँ, एक मिनट के लिए डिलीट कर देता हूँ। ठीक है, न्यू पे जाएंगे। ठीक है, न्यू पे जाने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे ऐड करना है। अब न्यू पे ना जाते हुए डायरेक्ट मैं ब्राउज पे जाता हूँ। ब्राउज पे जाने के बाद ये जो हमारा दिस पीसी है यहाँ पे जाएंगे। यहाँ पे जाने के बाद सी ड्राइव, सी ड्राइव के अंदर प्रोग्राम फाइल्स, प्रोग्राम फाइल्स के अंदर देखो हमारा जावा फोल्डर, राइट, जाओ फोल्डर के अंदर बीन, ठीक है, तो ये बीन को सिलेक्ट करना एंड जस्ट यहाँ पे पाथ दे देना, तो आपका यहाँ पे पाथ सेट हो जाएगा। ओके कर लेना है, ओके कर लेना, दैट्स इट। और यहाँ से भी ओके कर लेना, तो आपका जो एनवायरनमेंट वेरिएबल का जो इशू है वो भी सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा आपको जब भी JDK Java JR install करो तो आपको यहाँ पे एनवायरनमेंट वेरिएबल को सेट करना जरूरी होता है, अदरवाइज उसको लोकेशन ही नहीं मिलती है कि आपको कहाँ पे जाके किस चीज का यूज, डायरेक्टरी कहाँ पे मिलेगी उसको, राइट। तो इसके लिए एनवायरनमेंट वेरिएबल का यूज करना यहाँ पे, मतलब इसको सेट करना जरूरी होता है। Okay, that's it.